पिछले वीडियो में हमने द्रव्यमान और भार के कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से समझा था। आज हम बात करेंगे द्रव्यमान और भार में अंतर क्या है, क्या डिफरेंस है द्रव्यमान अर्थात मास और भार अर्थात weight में। तो हमें देखना होगा सबसे पहले कि जो द्रव्यमान होता है किसी भी वस्तु का, वो उसके जड़त्व की माप होती है, इनर्शिया की माप होती है। हम जानते रहे हैं कि जितना अधिक वस्तु का द्रव्यमान होता है उतना ही अधिक उसका जड़त्व होता है। तो इसी तरीके से हम इस बात को ऐसे समझ सकते हैं कि किसी वस्तु का जो द्रव्यमान है वो उसके जड़त्व की माप होता है और इसे एम से दर्शाते हैं। और जो भार होता है वो आ, वास्तव में क्या होता है, बल होता है। ऐसा बल जिससे यह कोई भी वस्तु जो होती है वो पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है। मतलब किसी वस्तु का भार वह बल होता है जिससे यह पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है। पृथ्वी क्या करती है, प्रत्येक वस्तु को एक निश्चित बल से अपनी ओर क्या करती है, आकर्षित करती है। और यह बल जो होता है वो वस्तु के द्रव्यमान m और गुरुत्वीय त्वरण, मतलब कौन सा, पृथ्वी के गुरुत्वीय तल के कारण जो त्वरण है g, उस पर निर्भर करता है। तो भार को हम mg से व्यक्त करते हैं। एक अंतर यह भी हो सकता है, इसको m से व्यक्त करते हैं, इसको mg से करते हैं, है ना, जिसमें g जो है वो गुरुत्वीय त्वरण है। तो ये वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व की माप होता है और किसी वस्तु का भार वह बल है जिससे यह पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात हम कहेंगे कि इसका द्रव्यमान का जो मात्रक होता है वो किलोग्राम होता है। तो द्रव्यमान किसमें मापते हैं हम, किग्रा में। जबकि भार के बारे में हम कह रहे हैं कि भार mg है, तो द्रव्यमान का तो किलोग्राम हो गया, क्योंकि यहाँ पर देखिए आप भार को हम mg से व्यक्त कर रहे हैं, यहाँ ये द्रव्यमान m है तो m का मात्रक आपका द्रव्यमान का किलोग्राम हो गया, यहाँ ये mg है तो m का फिर किलोग्राम हो गया, और g का होता है metre per second square. Kilogram metre per second square को हम बोलते हैं newton. तो जो बल का मात्रक है वही मात्रक हो जाएगा भार का। तो भार का भी जो मात्रक होगा वो आ, क्या हो जाएगा, newton हो जाएगा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये इसका एसआई मात्रक किलोग्राम है और इसका एसआई मात्रक newton है। तो दूसरा अंतर जो आप बनाए वो मात्रक का बना लीजिएगा, ठीक है। तीसरा आप अंतर बनाएंगे कि द्रव्यमान एक अदिश राशि है, ठीक है ना, जबकि भार क्या है, भार के बारे में भी हमने बात की कि ये तो एक बल है जो ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर लगता है, है ना, नीचे की ओर ही लगता है। जो पृथ्वी की ओर अगर आकर्षण हुआ तो नीचे की ओर लगेगा डेफिनेटली। तो भार जो है वो किसी भी प्लेस पर जो भार होता है उसके बारे में ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, वो चाहे पृथ्वी पर हो, चाहे चंद्रमा पर हो, चाहे अन्य किसी ग्रह पर हो, भार एक बल होता है जो ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर लगता है और इसलिए इसमें परिमाण भी होता है और दिशा भी होती है। फिर ये कौन सी राशि हुई, सदिश राशि हुई। तो ये एक अदिश राशि है, यह एक सदिश राशि है। चौथी बात हम करेंगे कि आ, किसी भी वस्तु का जो द्रव्यमान होता है वो इसके स्थान पर डिपेंड नहीं करता है।
चाहे पृथ्वी पर हो, चाहे चंद्रमा पर हो, या फिर बाह्य अंतरिक्ष में हो, द्रव्यमान हमेशा क्या रहता है, स्थिर रहता है। मतलब सभी जगह क्या होता है, एक समान होता है। जबकि जो किसी वस्तु का जो भार होता है वो इसके स्थान पर निर्भर करता है। मतलब जैसे ही आप, क्योंकि भार को हमने कहा mg है, तो अलग-अलग जगह पर जी का मान अलग-अलग होता है, तो जी जैसे चेंज होगा तो वैसे ही क्या होगा, mg भी चेंज होगा, मतलब भार भी बदल जाएगा। तो पृथ्वी है, चंद्रमा है, ग्रह है, उपग्रह है, इन पर ये जी का मान क्या होता है, अलग-अलग होता है, तो फिर mg भी क्या हो जाएगा, अलग-अलग होगा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि किसी वस्तु का जो भार है वो इसके स्थान पर निर्भर करता है और ये भिन्न-भिन्न स्थानों पर इसका मान क्या होता है, भिन्न-भिन्न होता है। मतलब जहाँ-जहाँ जी का मान बदलेगा वहाँ-वहाँ भार भी क्या होता जाएगा, बदलता चला जाएगा। तो इस तरीके से हम द्रव्यमान और भार में चार अंतर कर सकते हैं कि किसी भी वस्तु का जो द्रव्यमान है उसके जड़त्व की माप है और वस्तु का भार एक बल है जिससे पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है। इस ऐसा ही मात्रक लिख दीजिएगा दोनों का, तीसरे में अदिश सदिश लिख दीजिएगा और चौथे में डिपेंड बता दीजिएगा कि ये बदलता है या नहीं बदलता है। तो इस तरीके से आपका डिफरेंस हो जाएंगे। एक अंतर आप एम और mg से भी उसमें दर्शा सकते हैं। धन्यवाद।